भारत सरकार द्वारा लाए जा रहे नए श्रम कानूनों के विरोध में एनपीजीसी में चक्का जाम। केंद्र सरकार द्वारा विभिन्न श्रम कानूनों को निरस्त कर चार नए कानून बनाने बनाने के निर्णय का विरोध एनपीजीसी प्लांट में किया गया। इस विरोध और चक्का जाम का नेतृत्व इंटक के प्रदेश महामंत्री धनंजय कुमार उर्फ भोला यादव और एनपीजीसी के अध्यक्ष वरुण कुमार सिंह ने किया। इस दौरान मौके पर उप सचिव धनंजय सिंह, मीडिया प्रभारी उदय उर्फ छोटू यादव, कोषाध्यक्ष पप्पू सिंह, सुनील सिंह, व्यास यादव, संतोष यादव, अजय चौधरी, संजय सिंह, संजय यादव आदि मजदूर नेता उपस्थित रहे।
दुनिया के मजदूर यूनियन है, उनका पूरा भारतवर्ष में जो है कि आज हड़ताल प्रदर्शन चल रहा है। बैंक कर्मी से लेके अन्य और भी सरकारी संस्थाएं इस हड़ताल को समर्थन कर रही है, क्योंकि माननीय नरेंद्र मोदी जो प्रधानमंत्री हमारे देश के हैं, उनके द्वारा जो पैंतालीस कानूनों को, श्रम कानूनों को निरस्त कर चार लेबर कोड लेकर आ रहे हैं, और जिससे जो है कि मजदूरों को बहुत ज़्यादा नुकसान होने जा रहा है आगामी दिनों में, क्योंकि मजदूर फिर अपने मर्जी से मानकर चलिए कि जो नियम था पहले कि आठ घंटा ड्यूटी करके करना है तो करिए और नहीं तो बारह घंटा करना है तो उनके ऊपर मजदूरों के ऊपर निर्भर होता था। लेकिन अब जो है कि मजदूर को अगर कंपनी बोलती है कि तुमको बारह घंटा ड्यूटी करना है, उसमें मजदूर उसको मना नहीं कर सकता है। और मजदूर को बारह घंटा ड्यूटी कराने के बाद में उनको जो है कि डबल ओटी जो अभी मिलता था, अब वो सिंगल ओटी में चला जाएगा, ओवर टाइम उनको सिंगल मिलेगा। और अनेक सुविधाएं जो इस श्रम कानून में शामिल था, उनसे ये मजदूर लोग वंचित हो जाएंगे। आज जो है कि प्रोविडेंट फंड को जिस प्रकार से भारत सरकार द्वारा लूटने का काम किया जा रहा है, ये जो है कि बिल्कुल श्रम और किसान विरोधी सरकार है केंद्र की। और ऐसे सरकार जो है कि अभी तो लोगों के पास में कुछ रोजगार बचा हुआ है, कल किसान के जो एमएसपी को हटाए जाने से जो नया कानून किसानों के विरोध में लाया गया है, अमेंडमेंट को लाकर और जो है चुपके से गलियारों से उसको पास करा लिया गया है, उन कानूनों को लाने से किसान को डायरेक्ट जो है कि नुकसान होने जा रहा है। अगर एमएसपी का रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर भारत सरकार नहीं लेगी तो किसानों को अपना धान जो है वो जो बाजार के जो बिचौलिए हैं उनको जो है कि खरीदना पड़ेगा, और उनके खरीदने का जो तरीका है वो पता ही है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाएंगे तो किसानों का जो मूल्य है उससे भी कम में जो है कि पाँच सौ रुपये क्विंटल तक बिहार में जो है कि अनाज बिकने जा रहा है। और जो इनका जो पॉलिसी है कि जो आज न्यूनतम जो था कि आप कोई व्यवसाय है तो 100 क्विंटल 200 क्विंटल उनके लाइसेंस के हिसाब से उनको जो है कि संचय करना था, माल रखना था, लेकिन आज भारत सरकार द्वारा खुली छूट दी गई है उन बिचौलियों को कि लाख टन दो दो लाख टन जो है कि वो जमा करके रख सकते हैं। आज देखिए आलू पचास रुपये किलो बिक रहा है, मजदूर लोग खरीद रहा है, पचास रुपये किलो आलू बिक रहा है। आप बताइए, जिस आलू की मूल्य इस मौसम में दस रुपये किलो होता था, बारह रुपये किलो होता था, तो आप समझिए कि जमाखोरी से जो है कि काला बाजारी फिर से हिंदुस्तान में एक बार जिंदा हो गया। जो इस, जो आज स्थिति पंजाब में है, पाकिस्तान में है, वहाँ के लोगों के साथ में जो है कि पाँच।